कस्मिर के मीडिया वाले सेट करकर बैट जाओ मैं यहीं खड़ा रहकर बोलने वालों चिंता मत करें मुझे रजारा सब के साथ नजर मिलाने का मौका मिल जाए प्लीज बैट जाए यह तो कुछ और कुछ लोग ही सोर आ जाए प्लीज बैट जाए जिसके पास स्टेंड है बै तेरे नद्दी का जाए अरे बैट जाओ यह मैं जिद्दी किसम का आद्मी शुरू नहीं करूंगा तब तक मंच पर उपस्तीत बैट जाओ यह बैट जाओ मंच पर उपस्तीत श्रिमान मनोज सिनाजी जिने सची लगन से जम्मु कस्मीर में बढ़लाव लाने का प्रयास किया है और मैं जरूर कहना चाहूंगा कि सफल प्रयास किया है उनको बहुत-बहुत सफलता मिल देगा मंत्री परिशत में मेरे साथी इसी सूबे के नेता डाक्टर जीतेंद्र सिंग जी और आज आज के कारेक्रम की रूह जिसको कह सकते हैं ऐसे घाटी में बसे मेरे प्यारे भाहियों और बेहनों को मैं प्रणाम करता हूं मैं आज यहां पर आया हूं पांच अगस्त 2019 को हमने एक फैसला किया था वो फैसले के बाद पहली बार आया हूं और मैं आपको बहुत बरोसे से कहना चाहता हूं कि मोदी जी के नेत्रुत में जम्मू और कस्वीर और विशेश कर घाटी के अंदर विकास के नए यूग की सुरुवात हुई है इसकी अनुभूती तो आपको होती है मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं दो हजार चौबीस तक आपको इसका अंजामी बहुत खुबसूरत देखने को मिलेगा कस्मूर का चवुम की विकास हो यह मोदी जी की दिल की इच्छा है विकास की बात करने ही मैं आया हूँ मगर मैं उसके पहले मेरे मन की बात भी थोड़ी कहना चाहता हूं मुझे बहुत टाने सुनाए गए हैं बहुत कोसा गाया है बहुत कड़े कड़े सब्दों में मेरी निंदा की गई है मैं आज आपके साथ मन खोल कर बात करना चाहता हूँ इसलिए ना बूलेट प्रूफ है ना कोई सिक्क्यूरिटी है मैं आपके सामने ऐसे ही खड़ा हूँ मित्रो आज ही मैंने अख़बार में देखा फारुक साब ने मुझे सला दी है कि भारत सरकार पाकिस्तान से बातचीत करें अब खेर बड़े अनभवी व्यक्ति है मुख्यमंत्री रहे सुबे के उनकी सला है मगर मैं फारुक साब को कहना चाहता हूं और आप सब को विशेश करना चाहता हूं बात करनी है तो मैं मेरे घाटी के भाईयों और बेहनों के साथ बात करूँगा गाती के युवाउं के साथ हुम चाहते हैं कि हम आपके साथ बात करें इसलिए मैं जब युवाउं से बात कर रह था मैंने कहा था कि मैं गाटी के विवाव के साथ दोस्ती करना चाहता हूँ मेरा हाथ मैंने गाटी के विवाव के साथ दोस्ती का लंबाग देया है और मुझे भरोसा है कि हमारे नियत में कोई खोट नहीं है हमारे मन में कोई बुरा भाव नहीं है गाटी का विकास, जम्मू का विकास और नए बने लद्दाक का विकास एक मात्र पाकिजा मकसद के साथ एक अदम उठाया गया है और मैं आपको कहता हूँ के 2024 के पहले कस्मीर को जो चाहिए था वो आपकी नजर के सामने होगा मित्रो मोदी जी के दिल में कस्मीर वस्ता है जब भी बात करते हैं तो वो कहते हैं कि सारी योदनाओं ठीक से पहुँच रही या नहीं पहुँच रही मैं और मनोजी भी सयुक्त रूप से जब मिलते हैं वो पूरते हैं कि सारी योदनाओं का लाप भारत के बाकी राज्यों की तरह जम्मू कस्मीर में पहुंचता है नहीं पहुंचता है मित्रों आज मैं विकास की बात बाद में करूँगा मगर एक विश्वास आपको दिलाना चाहता हूं दिल में से खौप निकाल दीजिए डर निकाल दीजिए कस्मीर की सांती और विकास की यात्रा को कोई खलल नहीं पहुंचा सकता आप भारत सरकार पर भरोसा कर सकते हैं हम पर भरोसा कर सकते हैं और विकास यात्रा को खलल पहुंचाने वाले उनका मकसद साप नहीं उनकी नियत भी साप नहीं है कि मुझे कहते हैं पांच अगस्त के बाद कर्फिव क्यों लगाया इंटरनेट क्यों बन करा कस्मीर के युवाओं को गुम्रा करते हैं कि मैं आज इन सब को जवाब देना चाहता हूं आप भी मेरे सामने बेठे हैं एक कस्मीर की अवाम कस्मीर की जंता इतना ही अधिकार रखती है जितना इस देश पर मेरा अधिकार है उतना ही आपका अधिकार है आप मुझे बताईए पांच अगस के बाद इंटरनेट पन न करते अगर कर्फियू न लगाते तो युवाओं की भावनाओं को भड़का कर जो स्थीती होती इसमें कौन मरता कौन मरता कस्मीर का युवा मरता हम नहीं चाहते थे कि कस्मीर के युवा पर किसी को गोली चलानी चाहिए गोली चलानी पड़े ये लोग समझे न समझे ये तीन परिवारों ने यहां सत्तर साल तक सासन किया है ये न समझे समझे हम जरूर समगते हैं एक बुड़े बाप पर युवा बेटे के जनाजे का बोज कितना बड़ा होता है यह हम समझते हैं आपके सासन के अंदर चालीस अजार लोग गाटी के अंदर मारे गए आज तक आतंकवाद और दरसतजगर्दी की निंदा नहीं की है बोलते हैं तो क्या बोलते हैं यह मारा गया ठीक नहीं हुआ मगर मारा उसने ठीक किया क्या वो नहीं कहते हैं मैं आपके सामने साप करने आया हूँ उनको मारने की इजाज़त हम नहीं देंगे उनको सांती में खलल नहीं पहुंचाने देंगे और यहां पर जो अमन और चैन है वो बरकरार रहेगा मित्रों बहुत लोगों ने सवाल उठाए कि कर्फिव बंद है इंटरनेट बंद है बहुत लोगों ने सवाल उठाए कि दारा 370 जाने के बाद घाती में कस्विर्यों की जमिन छिन ली जाएगी यह सारे तैसिल पंचायत के मेमरान बैठे है जिला पंचायत के मेमरान बैठे है सरपन साब बैठे हैं आप लोग बैठे हैं आप अपने अपने गाउं में जाईए और पूछिए बहुत या कितनी जमिन चली गई दो साल हो गए कितनी जमीन चली गई यह जूप फेलाते हैं अगर आए आपके गाउं में आपको मिलने के लिए तो बताना कि मेरे गाउं में तो जमीन नहीं गई भी आप कहते देख क्या हो गया यह हसाती नहीं है मित्रो इविकास को बांद कर रखना चाहते हैं अपनी सत्या को बचा कर रखना चाहते हैं सत्तर साल से जो ब्रश्टाचार किया है उसको चालू रखना चाहते हैं मनोजी ने 20,000 से ज्यादा लोगों को नौकरी दे दी चाहे सेंटर पेरामिट की फोर्स हो जमुकस्मीर पुलीस हो सेना हो या जमुकस्मीर प्रसासन हो आज भी 6,000 लोगों को यहां से नौकरिया मिलने वाली मैं आपको दावे से कहता हूँ ना एक भी सिफारी सुई है ना एक भी व्यक्ति को पैसा देना पड़ा है यह जो जमाना थाना अपने आसपास वालों को नौकरी देने का वो जमाना समाप्त हो गया है जिसमें कावत है जिसमें मेरीट है जिसके अंदर दम है जो अपनी जवानी कस्मीर के विकास के लिए लगाना चाहता है उसको नौकरिया मिल रही है मगर उनके पेट में दर्द हो रहा है कि हमारी सिफार इसके बगieur बला किसी को नौकरी मलेू हमारी सिफार इसके बगईर कोई probe रहा है कोई सिखसक बन जाए कोई constable बन जाए ऐ एक कैसे हो सकता है मैं कहना चाहता हूँ जनाब अब ऐसे ही होने वाला है अब ए तीन परिवारों का जो इस प्रकार से आपने भ्रष्टाचार का सिकंजा करा साथा ये नहीं चलने वाला है मित्रो मैं अभी देर सारे सुफी संतों को मिलकर आया हूँ सुफी जम मद्देशिया और इरान से कश्मीर के राश्ते से हिंदुस्तान में आया था कश्मीर ने पूरे भारत को सुफी जम की भेट दी है और मैं आज इसलिए लेट हो गया मैं इनके साथ बैट कर आया हूँ मैं आपको बताता हूँ कि मैं एक आसा की जियोती देख कर आया हूँ मेरे मन में बहुत आसा जकी है कि जम्मू कस्मीर के अंदर हमेशा के लिए सांती हो सकती है और इसलिए मैं आज कस्मीर के युवा को भी अपिल करने आया हूँ जिनोंने आपके हाथ में पथर पकड़ाये थे उन्होंने क्या भला किया जिन्होंने आपके हाठ में हत्यार पकड़ाये थे, उन्होंने क्या भला करा? ये पाकिस्तान की बात करते हैं पाक उक्यूपाई कस्मिर नद्दी की है, वहां पूछे, गाउं में बिजली आई है, अस्पताल है क्या? मेडिकल कोलेज बन रहा है क्या गाओं में पीने का पानी आता है क्या बेहनों के लिए सोचाले बना है क्या जराद तुलना तो कर दीजिए कुछ नहीं हुआ है और यह लोग पाकिस्तान की बात करें मैं आपको कहने आया हूँ कि भारत के अंदर इतना ही अधिकार आपका है जितना अधिकार भारत के किसी भी नागरिक का भारत पर है विकास पर भारत सरकार के खजाने पर आपका इतना ही अधिकार है जितना भारत के हर नागरिक का है और यह भरोसे के साथ कश्मीर के लोगों विकास की ये प्रक्रिया को आगे हैं वीत्तीन परिवारों ने सेथ्टर साल सासन किया फेक पूछना चाहता हूं जोstanding अब को सत्तर साल तक कस्मीर के युवाओं को पंच सरपंच बेहने बनने का कस्मीर की माता और बेहनों को तालू का पंचायत और जिला पंचायत में चुनाव लड़ने का अधिकार आपने क्यूं नहीं दिया था कि सत्तर साल तक कि सतासी विधायक छे संसत लेकर आप बैठे वो भी आपके इर्दगीर्द के लोगों को बनाया उनको डर लगता था कि आज सरपंच बना है कल तैसिल पंचायत में जाएगा तैसिल पंचायत में गया है वो जीला पंचायत में जाएगा जीला पंचायत में ग विदायक बना है वो मुख्यमंत्री भी बन सकता है अगर भला आप में से कोई मुख्यमंत्री बनता है तो उनके परिवार का क्या होगा मुझे बताइए तो इन dal 10 जार लोग एह लोगतंत्र के माद्यम से कश्मीर के अंदर कश्मीर की जानता के चुने प्रतिनिदी बने हैं और मैं कश्मीर के युवाओ को कहना चाथा हूं के आप इस लोगतांत्रिक प्रक्रिया से जुड़िये जो सालों से रोक कर रखी थी वो लोगतांत्री प्रक्रिया को आप आगे बढ़ाईए आप भी विदायक बन सकते हो आप भी लोगसभा के मेंबर बन सकते हो आप भी भारत सरकार में मंत्री बन सकते हो आप भी जम्मु कस्मिल के मुख्य मंत्री ब पहुचा है घर तक पहुचा है आज बेखौप सबने वॉट डाले 98 98 प्रतिसत 70 70 प्रतिसत वॉटिंग हुई और सारे लोग आज अपना काम कर रहे हैं आरक्षन का फाइदा मेरे पहाड़ी भाईयों को कभी नहीं मिलता था अब उनको मिलने लगेगा मैं आपको पूछने आया हूँ 70 साल तक कस्मीर गाटी की हर माता के घर में गैस का सिलिंडर पहुचा था वही सत बताना पहुचा था जोर से बोले पहुचा था मैं आपको कहता हूँ हमने प्रयास किया है हर घर में गैस का सिलिंडर पहुचे कोई छुट गया है तो टोल फ्री नंबर है प्रसासन का फॉन करिये 24 गंटे में गैस का सिलिंडर पहुचा दिया जाएगा अज जमू कस्मीर के हर घर में गैस का सिलिंडर पहुचा है जमुकस्मीर के हर घर में बिजली पहुंचाने का लक्स रखा है बिजली पहुंच रही है बच्चे को रात को ठंड में अगर अपने घर में बैठ कर अपने अक्जामनेशन की तयारी करनी है तो कोई रोक टोक नहीं है गरिब का बच्चा भी अपने अक्जामनेशन की तयारी मैं कर सकता है कि क्यों नहीं हुआ सकतर साल किस ने रोका था कैसे करते एक साल में से भूप मनोजी कल करवा चौति कल भी नहीं गए यहां 24 घंटे कश्री कश्मीर की अवाम की सिवा में लगे हैं मैं आसा करता हूं कि कश्मीर का अगला मुख्यमंत्री भी ऐसा ही आए जो लंडन न जाए कश्मीर के अंदर अनंत नागे अंदर जाकर कश्मीर की जनता की आवाद सुने मित्रों 55,000 घरीब लोगों को घर देने की सुरुवात नरेंद्र मोदी जीनी के 55,000 घरीब इसमें से करीब करीब जम्मू और कश्मीर दोनों इलाके मिलाकर 20,000 से ज्यादा लोगों को घर मिल चुका है आग तक कश्मीर के 55,000 परिवारों को रेन बसे रा नहीं था मैं आपको वादा करकर जाता हूँ 2022 के डिसंबर के पहले कश्मीर में घर बगर का कोई नहीं होगा हर एक के पास अपना घर होगा कश्मीर के हर घर के अंदर सोचाले पहुचाने का काम मोदी जी ने समाप्त कर दिया है अज माता अभेहनों के लिए कितनी बड़ी सुविदा है स्वास्त के लिए कितनी बड़ी सुविदा है और शुरू किया है अब हर घर के अंदर नल से सुद्द पिने का पानी पहुचानी की शुरू आठी दो पूरे जिले घाटी के दो पूरे जिले हर घर में नल पहुचाने का काम समाप्त हो गया है और 11 जिले इस लिसेंबर तक हम समाप्त कर देंगे और 2022 तक 24 तक 2022 लिसेंबर तक कस्मीर के हर गर में नल से पानी पहुचाने का काम समाप्त कर दिया जाएगे मैं यह पूचना चाता हूँ जो मुझे बार-बार सवाल पूचते हैं उनको पूचना चाता हूँ आपने क्यों घैस नहीं पहुचाया जवाब बिजिये कस्मीर की जनता को बिजली क्यों नहीं पहुचाई घर क्यों नहीं दिया सौचाल क्यों नहीं दिआ हर घर में नल से सुद्ध पीने का पानी क्यों नहीं दिया और आज में एक बात करना है हूं जो मोधी जी की मन की बात है पुर्य देश बर में मोधीजी ने एक Kalाषता करीह कि हर गरीब को पांच लाग तक का स्वास्त का पूरा खर्चा बारत सरकार देगी हर गरीब देश में साथ करोड लोगों को दे रहें जब जमू कस्मीर की बारी आई उन्होंने कहा मनोज भाई को कहा मनोज भाई कस्मीर ने बहुत सहाई बहुत गाव है कस्मीर उनके लिए गरीब छोड़ दीजिए हर कस्मीरी को पांच लाग तक की सहाई देने का नीने करिए और सहत योदनाएं अज सेहत योदना के दहट जमू होया कस्मीर हर कस्मीरी को पाँच लाग तक का पूरा खर्चा अज जमू कस्मीर प्रसाशन उठा रही है कोई घरीब बच्चे के बुड़े बाप को भगवान ने करें कैंसर की बीमारी हो जाए दिल का दोरा परे ब्रेंश्ट्रॉक आ जाए वो असहाई नहीं है पहले तो बाप ही के ददा बेटा कितना लौन उठाएगा मैं तो मरूंगा बाद में तू लौन के बोच से मर जाएगा जो होगा भगवान करेगा छोड़ दो मगर आज उसको असहाई नहीं है वो अपने बुड़े बाप को लेकर अस्भताल में जाता है और नरेंद्र मोदी का दिया हुआ कार्ड यू स्वेप करता है और अपने बाप की जान बचाता है में तो यू साथ देश भर के अंदर य के यूजना घरिबों के लिए और मेरे चम्मो कस्मीर के अंदर ये यूजना हर कस्मीरी के लिए है मैं पूटना चाहता हूं फारुक साब Zweidra हिसाब तो दिजिए सत्तर साल तक एल कस्मीरियों के इलाज की व्यवस्था आपने क्यूं नहीं करी वला एक बार कस्मीर की जंता को आप बता दीजिए महबूबा बेंड आप भी जराए एक बार बता दीजिए इतना लंबा सा संहा आपने क्यूं नहीं करा मित्रो डायरेक ब बच्चों के वजीब हैं, ये सारा कोई कमिशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई कमिशन देने की भी जरूरत नहीं है, सीधा एक बटन दबाते ही आपके एकाउंट में ट्रांसपर हो जाता है और आपके पोकेट में आ जाता है, 12,00,00 को, जमकस्वीर के 12,00,00 को मोदी जी दिली से बटन दबाते हैं, हर साल 6,000 रूपिया सहाईता का उसके बैंक एकाउंट में पहुंच जाता है, मित्रो पहुंच जाता है, मैं आप लोगों के कहने, आप चिंता करिए, चिंतन करिए, सोचिए, ये अलग-अलग बातों से आपको घुमरा करते हैं, ये सारी बाते पहले क्यों नहीं, जो ये दो साल के अंदर हो गए, पहले क्यों नहीं हुआ था, किसको इसाब देना है, बताईए, मुझे देना है, मुझे देना है, भया जिसको इसाब देना है, उसे मागिये तो खरा जरा, पुछे ये सब बाते अब बाद में करिए पहले सब काम क्यों नहीं हुआ मित्रों ब्रस्टाचार नाबूद होगा है मनों जिने बड़े भावगता के साथ है नीचे कहीं चलता होगा परन्तु इसको भी नाबूद करने के लिए एड्मिस्ट्रेशन के अंदर आमुल्चूल परिवर्तन लाया जा रहा है मैं अभी अभी कोरोना का प्रकोप आया कोरोना के प्रकोप में पूरी दुनिया इसके सामने लड रही थी मोदी जी के नेत्रूतों में भारत भी लड़ा कस्मीर भी लड़ा टिका डून लिया गया टिका देने की शुरुआत हुई मुझे एक बात बताओ भाई सबसे पहले सो प्रतिसत वैक्सिनेशन सत प्रतिसत टिका करन कौन से राज्य का हुआ मालूम है आपको कौन के स कौनसे राज्य का हुआ जोर से बोले कौनसे राज्य का है क्यों हुआ क्यों की मोदी जी मानते हैं जम्मु कस्मीर ने बहुत घाव जेले हैं सबसे पहले कोरोना से सुरक्सित आज जम्मु कस्मीर को कर देना चाहिए मित्रों और इसलिए जम्मु कस्मीर के हर युवा को हर व्रूद को हर लोगों को जो ठीका देने के लिए जिनका वह है वो सभी को टिका देने का काम समाप्त हो गया है दूसरे चरण का भी 50-30 काम हमने समाप्त कर दिया है मैं धडलले से विश्वास के साथ कहता हूं जिसको एक टिका न मिला ऐसा कोई हो तो जरह हाथ खड़ा करें एक का दुक्का कोई छुट गया है एक भी नहीं खड़ा हूं सबको मिल गया है यह नरेंद्र मोदी जी की कस्मीर के लिए लगाव का यह उदारन है यह प्रमान है तभी जाकर यह होता है परियटन इसारी बात करते थे 40,000 लोग मारे गए देशट गर्दों के खिलाब करो लगाते रहे क्या नतीजा हुआ है गाटी का परियटन समाप्त कर दिया था मैं आपको बताता हूं मार्च 20 से मार्च 21 के बीच में एक लाक 31,000 परियटक देश के और विदेश के जम्मू कस्मीर के अंदर आये हैं वो बेश के आजाद होने के बाद सबसे बड़ा हम चाहते हैं उनका मकसद क्या है यहां उद्ध्योग न लगे यहां टूरीजम न बड़े यहां का युवा बेरोजगार रहे और बेरोजगार होकर उनके बताय राज्ते पर हाथ में पत्थर उठाता रहे हम चाहते हैं वो हाथ में पत्थर न उठाए हाथ में पुस्तक उ और अपने जीवन को बनाएं देश भर के अंदर जीस प्रकार का विकास का माहोल है इससे भी ज्यादा विकास जम्मु कस्मिर का हो इसलिए धेर सारी योगनाओं को आज ही हम यहां से गोशित करने वाले हैं बेमिनाज स्रीजगर में 520 वाला अपस्पताल 115 करोड उप्य की लागत से पूरा होने का काम हो गया है आप उसका फाइदा उठा ले हो पैसा भी नहीं देना है वहां जाकर वो कार्ड स्वेब कर देना और याद करना कि 70 साल तक इन्होंने कुछ नहीं किया था अज ही मेडिकल कोलेज यहां से ही उसका सिला न्यास हो रहा है वित्रों इत्रे साल के अंदर इन तीन परिवारों के शासंद हाँ पांच मेडिकल कोलेज बनाए थे दो तो राजा साब बना कर गए थे तीन इनों ने बनाए कितने बनाए जरा बोलो भई ठंड है मगर बोलना पड़ेगा कितने बनाए मोदी जी ने ये दो साल के अंदर साथ मेडिकल कोलेज बनाने का काम पूरा कर दिया है मनोदी सुधार कर रहे थे तिनी बनाए तो राजा साब का दो निकाल दो तो उन्हेंने एक ही बनाए मगर मित्रो 500 युवा यहां से डाक्टर बनते थे 500 और फिर पाकिस्तान पढ़ने भेजते थे मैं आपको कहने आए कोई बच्चे को पाकिस्तान पढ़ने भेजने की जरूरत नहीं है अब कस्मीर के अंदर 2000 युवा बैडिकल डॉक्टर बन सकते है यह मोदी जी का सासन है खिरा मनदना के रास्ते संगम से सेरी गुपफवार तक सड़क का चोड़ी करण 46 लाक करोड के 46 करोड के खर्चे से हो रहा है नौगाम जलपुरा बांधिपुरा में नाला फिरोज पूरा पर 5-42 मिटर का स्पेन स्टिल गडर का पूल का निर्माण 11 करोड की लागत से 160 MVA बसो 20-32 केवी गैस इंसिलिटेट सबस्टेशन रसीपोर पुलवामा में 76 करोड के लागत से केंद्रिय पुस्ता कालाई इस्टामिक निवर्सिटी आफ साइंस टेक्नोलोजी के अंदर यहां के बच्चों के लिए बनाया जा रहा है सडके और पुलो में पिछले वर्स 2000 करोड की सरके इस बार 4000 करोड की सरके बनाने का काम भी आज ही हम सुरूब करे हैं PM पैकेज रोजगार के तहट 841 करमचारी की आद नियुक्ति देने जा रहा है 25 लिखासायक में 2000 लोगों को आद नियुक्ति देने जा रहा है तेजस्विनी के तहट 2000 युवा महिलाओं को कौसल प्रसिक्षन योग्या योग्यता और अस्थानिय परिस्थिति के अनुकुल उनको कौसल प्रसिक्षन के लिए चायनित किया गया है वहने अधिकार के पट्टे भी दिये जा रहे हैं एक क्रिकेट फुट्बल और बास्केट बॉल की ट्रॉफी रोलिंग ट्रॉफी शुरू की है इसके लिए एल जी साब ने पंद्रा करोर डूपया लगा है मेरा कस्मीर की से युवाओ को एक निवेदन है क्यू भारत की टीम के अंदर क्रिकेट टीम के अंदर कस्मीर से कोई युवा न हो गई कस्मीर के युवा में बहुत कुवत है ये ट्रॉफी जो शुरू हो रही है इसका उपयोग करकर आप कस्मीर के युवाओ को इन खेलोग से जोड़ने का काम करिए आज में तो एक बहुत बड़ा कारेक्रम हो रहा है शुरू 75 सुफी धार्मिक स्थलों को मंदिरों को गुरुद्वारों को और इस्लामिक धार्मिक स्थलों को उन्नयन सरकारी खर्चे से करकर यहां पर फीर से एक बार गंगा जमनी तहजिब की सुरूआत की जा रही है परागमन आवास का निर्मान एक होस्टेल बन रही है ट्रांसिट आवास के लिए और अवधोगीक विकास की भी में बात करना जरूर चाहूंगा मैं तो अवधोगीक विकास के लिए अब तक सत्तर साल में इन तिन परिवारों का टोटल बारा से पंद्रह अजार करोड उपे का निवेश आए था मैं फिर से एक बार आप से बुलवाना चाहता हूं कितना निवेश आए था बारा से पंद्रह अजार करोड जोड से बूले कितना मोदी जी ने एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी लाई है पूरे देश में सबसे ज़्यादा टैक्स की रियायत वो पॉलिसी में दी है और आज मैं आपको बताता हूँ छे मैने ही हुए हैं हम बारा हजार करोर रुपया क्रॉस कर गए हैं साथ हजार करोर रुपया जमू में इन्वेस्टमेंट हो रहा है छे हजार करोर रुपया मेरी कस्मीर घाटी में इन्वेस्टमेंट हो रहा है और आज ही पांसो करोर रुपया जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उनको जमीन देने का कारेकरम है मित्रों आपको मैं कह कर जाता हूं 2022 आते जमुकस्मीर के अंदर पचास अजार करोड से ज्यादा रूपय का इंवेट्मेंट जमीन पर आएगा और पांथ लाख बच्चों को इसमें से रोजगारी मिलेगी मित्रों पांच लाख बच्चों को अरे आपके आठ के सामने होगा आप देख पाओगे क्योंकि कोई छुप छुपा कर कुछ हो नहीं सकता मित्रों इसके अलावे मैं थोड़ा पूछना चाहता हूं एक सतर साल तक तिन परिवार उन्होंने सासन दिया उन्होंने क्या दिया मैंने आगे कहा 87 विदायक 6 पुल्वां में不对 मैं करोड़ कि लागत से एंसा बन रहा है दोहजार करोड़ पुल्वां मीत्रों के लिए कि कॉलेज बन थे पथर बाजी थी अगुग लगब नौसोऔ की कि लागत से आयाइटी नीप्ट ये सारी चीज़े आ रही है और मित्रो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुरक्षा के समन में भी रहसत गर्दी पर बहुत बड़ा काबू बना लिया गया है मित्रो यहां दो एम्स आये हैं एक आयाइटी आई है नीप्ट आया है मेडिकल कॉलेज आये हैं एक सोलार ग्रीड आई है डिस्तिक होस्पिटल रियासी में बना है इंडस्ट्रियल एस्टेट बन रहे हैं धेर सारे विकास के काम आज आगे बड़े हैं और मुझे भरोसा है मित्रो जम्मू कस्मीर देखते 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 ही मेरी बात ध्यान से स सबसे सुबा बनने के में आज आप लोगों को कहने आए हूं मोदी जी यहाँ पर विकास के काम को आगे बड़ाना चाहते हैं क्या घाटी का युवा कस्मीर का युवा मोदी जी के इस काम में साथ देने के लिए तैयार है भाई मुझे बताओ आप लोग मोदी जी के साथ जुड़कर विकास करने के लिए तैयार हो पीछे से आवाद नहीं दा जोर से बोलो तैयार हो हम विवाद को गुमरा नहीं होने देंगे तैयार हो उनके हाथ में पठर नहीं रहने देंगे तैयार हो मित्रो यही जजबा जम्मु कस्मीर का विकास करेगा ना कोई सरकार कर सकती है ना गवर्नर साब कर सकते है ना मैं कर सकता हूँ जम्मु कस्मीर का विकास घाटी का विकास मेरे घाटी की अवाम और घाटी का युवाही कर सकता है मैं बड़े मन से आया हूँ मैं घाटी के लोगों के साथ मन खोल कर कहने आया हूं कि घाटी के अंदर नए युकी शुरुआत करने की समय आ गया है दक्यान उसी बातों से बाहर निकली एक गुम्राज जो करते हैं उनको सवाल पुछे और उन्होंने क्या करा इसका इसाब मांग लिए बहुत हो गया 40,000 लोग मारे गए हैं चाहे सेना के हो चाहे पुलीस के हो चाहे दैसतगर्थ हो चाहे जनता के मारे गए अवाम के मारे गए 40,000 लोग युद्धो में नहीं मारे जाते हैं, अब हमें वापिस आना है या नहीं आना है, जम्मु कस्मीर की जनता, घाटी की जनता टै कर ले, मोधी जी के बताये रास्ते पर आगे बढ़ना है, और जम्मु कस्मीर को देश का सबसे विक्सित सुबा बनाना है, मित्रो, काम अब शुरू हुआ और अभी उद्धाटन का कारेक्रम बाकी है, आप थोड़ी देर जरूर बैठिये, सारे लोगों को, बच्चों को यहां से रोजगारी का पत्र दिया जाएगा, और यी उद्धाटन भी करे जाएंगे, जो युदनाय में बूली हूँ, इसका मेरी आ आजे आने वाला समय हम सब के लिए उज्वल हो, भारत मता कीजें